नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Baatein Kheti Ki में। मैं हूं साबिता ठाकुर। दोस्तों, इस कार्यक्रम में हम आपको बताते हैं किसी भी खेती से जुड़ी हुई बातें और आज हम बात करेंगे आईपीएम के बारे में। दोस्तों, हमने अपने पिछले अंक में भी आपको बताया था कि आईपीएम आज के परिवेश में कैसा होना चाहिए, उसी में कुछ बातें रह गई थी जिसके बारे में आज हम बात करेंगे और मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है डॉक्टर राम आसरे जी। आइए उनका स्वागत करते हैं। सर, आपका हमारे कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
जी सर, पिछले अंक में हमने आपसे जाना कि आईपीएम आज के परिवेश में और विभिन्न परिवेश में कैसा होना चाहिए और प्लांट प्रोटेक्शन के बारे में भी हमने बात की। सर, आज के एपिसोड में मैं सबसे पहला प्रश्न आपसे करना चाहूँगी कि आईपीएम जो शब्द है, integrated pest management system, sir इसको मैं एक एक शब्द को आपसे एक्सप्लेनेशन लेना चाहूँगी, एक एक शब्द का।
वैसे तो ये काफ़ी लंबा सवाल है लेकिन मैं आपके समय को ध्यान में रखते हुए कि हम जैसे इंटीग्रेटेड, इंटीग्रेटेड पहला वर्ड है integration.
सर, क्योंकि बहुत सारे लोग नहीं समझ पाते। जी। जी। हम्म, हम्म, हम्म,
What is integration? Integration है यूजिंग टुगेदर।
हम्म,
अब यूजिंग टुगेदर किसी चीज़ को साथ साथ प्रयोग करना, कैसे आप साथ साथ प्रयोग करेंगे?
जी। हम्म,
Using different methodology, different technology together in compatible manner.
हम्म, बिल्कुल। हम्म,
Compatible manner से मतलब हमारा है कि उनका जो साथ में जब हम उपयोग करते हैं तो उनका जो जॉइंट इफेक्ट है, यानी जो सबका जो क्यूमुलेटिव इफेक्ट है वो नुकसानदायक ना हो, तब उसको हम कॉम्पिटेबल मेथड में।
हम्म, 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 हम्म,
दूसरा फिजिबल मेथड, जब तक वो चीज़ हमें संभव है, मान लीजिए अगर हम दो विधियाँ, दो चीज़ें हम इस्तेमाल करना चाहते हैं तो क्या whether this it is feasible, क्या ये संभव है?
बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल। जी।
कॉम्पिटेबल मेथड फिजिबल के मेथड से एंड इकोनॉमिक होना चाहिए, इसमें क्वालिटी इकोनॉमी जो है वो भी बहुत ज़रूरी है।
हम्म, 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 हम्म,
जब तक हमें फिजिबल नहीं है, अवेलेबिलिटी मेथड, अवेलेबिलिटी और एक्सेप्टेबिलिटी, यानी हमारे जो हम एक्सेप्ट, क्या हम जो हम टेक्नोलॉजी किसानों को दे रहे हैं कि क्या किसान उस टेक्नोलॉजी को अपना सकते हैं, क्या वो उसको अडॉप्ट कर सकते हैं, अडॉप्टेबिलिटी कितनी है, फिजिबिलिटी कितनी है, कॉम्पिटेबिलिटी उनकी कितनी है, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए तब हम किसी चीज़ को हम इंटीग्रेट कर सकते हैं।
हम्म, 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 बिल्कुल। हम्म, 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 हम्म,
अब जहाँ तक राइट बात, एक और जो बहुत ही इम्पोर्टेंट इंटीग्रेशन करने की बात है वो ये है, हमें माइंड सेट का इंटीग्रेशन करना चाहिए।
इंटीग्रेटेड करते हैं, जी। हम्म, हम्म,
अभी तक जो हमने देखा है कि ज़्यादातर जो we have become a pesticidal mind set, और जो इतने हमारे जो आईपीएम के स्टेक होल्डर्स हैं या जो कृषि विभाग से संबंधित ऑफिसर्स हैं, अधिकारी हैं, या जो उनके हमारा सिस्टम है, they have become Chemical pesticidal minded.
हम्म, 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 हम्म।
उस माइंडसेट को पहले तो इंटीग्रेट करना पड़ेगा।
चेंज करना ज़रूरी है।
We have to change the mindset कि कृषि ये जो हमारे केमिकल पेस्टिसाइड्स हैं, they are harmful to our health and environment.
हम्म। hmm.
So we have to set a change in the mindset.
ji. बिल्कुल। और ये भी बताना ज़रूरी है कि कृषि बिना फर्टिलाइज़र के संभव है।
संभव है, बिना केमिकल पेस्टिसाइड के भी संभव है।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
या आप उसको जो इस्तेमाल कर रहे हैं, आप किसी चीज़ को आप अगर इस्तेमाल कर रहे हैं तो excess of everything is bad, तो उसको बैलेंस में आप इस्तेमाल करिए।
हम्म, हम्म। हम्म। balanced करिए, बिल्कुल। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
It is, it should be need base, जो आवश्यकता अनुसार।
हम्म, हम्म, हम्म।
देखिए, पेस्टिसाइड जब भी हमारे निकाले गए थे, केमिकल पेस्टिसाइड निकाले गए थे, तो they were developed as a emergency tool, but they are not being used as a emergency device.
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। hmm, hmm. regular. Hmm, hmm.
Emergency system के हिसाब से नहीं यूज किए जाते हैं ये।
नहीं यूज़ किए जा रहे।
इंडिस्क्रिमिनेट नहीं, इंडिस्क्रिमिनेट का मतलब अंधाधुंध यूज किए जाते हैं without seeing their ill effects.
हम्म, हम्म। हम्म।
इनका जो दुष्प्रभाव है, इन सब चीज़ों को ध्यान में ना रखते हुए वो इंडिस्क्रिमिनेटली यूज़ किए जा रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म।
तो हमें इंडिस्क्रिमिनेटली यूज़ नहीं करना चाहिए। It should be, they should be used as an emergency tool.
हम्म, हम्म। बिल्कुल। सर आगे आपसे जानूँगी, अभी हमने फिलहाल इंटीग्रेटेड के बारे में जाना, आगे आपसे जानूँगी कि पेस्ट और मैनेजमेंट, इन दोनों शब्दों का क्या अर्थ। लेकिन फिलहाल दोस्तों कार्यक्रम में वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का, आप कहीं जाइएगा नहीं, बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Baatein Kheti Ki। हम बताते रहेंगे आपको आईपीएम के बारे में। छोटा सा ब्रेक।
कोई भी जीव जो आर्थिक दृष्टिकोण से मनुष्य को नुकसान करता है उसको पेस्ट कहते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
लेकिन हमने फिर अपने तरफ से इस डिफिनीशन को चेंज चेंज कर दिया।
थोड़ा सा चेंज कर दिया। जी।
In my opinion none of organism is a pest.
अच्छा।
कोई भी जीव इस दुनिया का जो भी जीव है, कोई पैदा, कोई पेस्ट नहीं है, विनाशी जीव नहीं है।
हम्म, हम्म। पेस्ट नहीं है। जी। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Baatein Kheti Ki में। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं आईपीएम के बारे में और अभी हमने जाना ब्रेक पर जाने से पहले कि इंटीग्रेटेड क्या होता है। अब हम जानेंगे कि पी और एम यानी कि पेस्ट और मैनेजमेंट, इन दोनों शब्दों का क्या अर्थ है। सर जैसा कि अभी मैंने दर्शकों को कहा कि हमने ब्रेक पर जाने से पहले बात किया इंटीग्रेटेड के बारे में, मतलब हमने इंटीग्रेटेड वर्ड के बारे में जाना आपसे। अब मैं आपसे जानना चाहूंगी कि पेस्ट का क्या मतलब है।
यस,
जी।
पेस्ट का वैसे अगर सच में पूछा जाए तो any organism which is economically harmful to man is called pest.
जी। hmm, hmm. hmm, hmm. Pest, बिल्कुल।
कोई भी जीव जो आर्थिक दृष्टिकोण से मनुष्य को नुकसान करता है उसको पेस्ट कहते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
लेकिन हमने फिर अपने तरफ से इस डिफिनीशन को चेंज चेंज कर दिया।
थोड़ा सा चेंज कर दिया। जी।
In my opinion none of organism is a pest.
अच्छा।
कोई भी जीव इस दुनिया का जो भी जीव है, कोई पैदा, कोई पेस्ट नहीं है, नासी जीव नहीं है।
हम्म हम्म। पेस्ट नहीं है। जी।
They are innocent animals, they are units of our ecosystem, they have got full right to live in our ecosystem, they are very much helpful to sustain our ecosystem.
hmm hmm hmm. बिल्कुल। हम्म हम्म।
उनको हमारे इकोसिस्टम में, उनको पारिस्थितिक तंत्र में रहने का पूरा अधिकार है और उनकी आवश्यकता है हमारे इकोसिस्टम को सस्टेन करने के लिए, उसको रखने के लिए, रखने के लिए हमें उनकी बहुत ज़रूरत है।
अधिकार है। हम्म हम्म हम्म। रहने के लिए। हम्म हम्म। बहुत ज़रूरत है।
तो if any organism become a pest, it become under provocative condition created by us.
hmm hmm. बिल्कुल।
अगर कोई भी जीव पेस्ट के रूप में बनता है या उसका उभरता है तो वो कंडीशंस हमने प्रोवाइड की होती हैं।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म।
हो सकता है उसके जो रहने का जगह है वो ख़त्म कर दिया हो, फूड ख़त्म कर दिया हो, रहने की जगह ख़त्म कर दिया हो, भोजन ख़त्म कर दिया हो, ब्रीडिंग जो साइट्स हैं या ब्रीडिंग के लिए जो कंडीशंस हैं उनके प्रोजनी को पैदा करने के लिए वो ख़त्म कर दिए हों।
बिल्कुल। हाँ, बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। वो भी हमने ख़त्म कर दिया। जी।
हो सकता है ऐसी कुछ चीज़ उनके दुश्मन ज़्यादा पैदा कर दिए हों जिनसे बचने के लिए वो प्रवोक हो जाता है, उत्तेजित होता है, जिससे वो हमारे फसलों को नुकसान करता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
बहुत सारे कारण हैं उसके लिए।
नुकसान कर हम्म हम्म।
अब हमको जब हमने आपको बताया कि किसी भी जीव को none of organism we should consider as a pest.
Pest, बिल्कुल।
हमें किसी भी जीव, इवन बहुत सारे ऐसे नासी जीव हैं जो पेस्ट हैं, बट इवन उनको भी हम पेस्ट तब तक नहीं कंसीडर कर सकते हैं जब तक कि हम उनका रिस्क पोटेंशियल को हम नाप नाप लें।
हम्म। हम्म हम्म। नाप ना लें। बिल्कुल। हम्म हम्म।
कि मान लीजिए कोई सजीव हेलिथिस आर्मीजेरा है या फली छेदक है, टमाटर में आपका जो जो फल छेदक है, चने का फली छेदक एक ही है मान लीजिए, एक ही कीड़े का नाम है बहुत सारे, मान लीजिए अगर वो हमारे को आर्थिक नुकसान नहीं कर रहा है तो even though it is a pest but we should not consider it as a pest.
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म hmm
जब तक वो हमें आर्थिक तौर से नुकसान नहीं करता है तब तक हमको उसको पेस्ट नहीं कंसीडर करना चाहिए।
हम्म। नुकसान नहीं दे रहा है। हम्म। हम्म हम्म।
बहुत सारे ऐसे जीव होते हैं जो हमको इतना समय नहीं देते हैं।
हम्म
बहुत सारे ऐसे जीव हैं जो नासी जीव हैं जो हमको इतना समय नहीं दे रहे हैं, देते हैं कि वो हमको उनका रोकथाम कर सकें, उनको नियंत्रण कर सकें या उनको मैनेजमेंट कर सकें।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो उन ऐसे जीवों को वो जो हमको बिल्कुल समय नहीं देते उनको हम पेस्ट में ज़रूर हम कर, कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि हमें इतनी जल्दी कई बार बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं, लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो है, इस तरीके से बहुत सारे आ, कुछ ऐसे जीव हैं जो हमें इतना टाइम नहीं देते हैं कि हम उसको कंट्रोल कर सकें।
हम्म। हम्म। नाशी जीव कह सकते हैं। हम्म। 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 हम्म हम्म। कंट्रोल कर सके, बहुत तेज़ी से फैलते हैं।
तो ऐसे जीवों को तो हम कंट्रोल, ऐसे जीवों को हम पेस्ट के कंसीडर कर सकते हैं, but we should not consider all organism as a pest, even though its behaviour, its nature is pest, but it may not be pest as a behaviour.
हम पेस्ट भी कंसीडर कर सकते हम्म हम्म। हम्म। hmm. hmm. Hmm
बिहेवियर के दृष्टिकोण से, व्यवहार के दृष्टिकोण से हो सकता है वो पेस्ट ना हो, लेकिन नेचर उसकी पेस्ट की हो, लेकिन जो इस समय जो पर्टिकुलर टाइम पर, पर्टिकुलर समय पर, पर्टिकुलर फसल में, पर्टिकुलर खेत में, वो उस समय वो पेस्ट के रूप में ना हो,
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। ना हो, बिल्कुल। और फिर भी हम उसे नष्ट कर देते हैं।
तो उसको तो सबसे पहले हमें किसी जीव को हमें उसका जो है रिस्क पोटेंशियल एड्रेस कर, we have to analyse the risk to P R A करना चाहिए, पेस्ट रिस्क एनालिसिस करना चाहिए।
हम्म। हम्म, हम्म।
जब तक उसका पेस्ट रिस्क एनालिसिस नहीं कर सकते करते हैं तब तक हम किसी भी जीव को हम पेस्ट के रूप में उसको कंसीडर नहीं करना चाहिए।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। नहीं करते हैं। जी।
मगर उसमें क्या हम लोग जैसे कोई कीड़ा देखा कि ये नुकसान कर रहा है, उसको तुरंत दवाई छिड़क दी, इससे बहुत सारी चीज़ें नुकसान करते हैं।
हम्म, हम्म।
Even though it is a pest but we should not consider.
तो सर इसकी रोकथाम कैसे की जाए? अगर पेस्ट लग रहा है और सब्जी को या फल को खराब कर रहा है तो फिर उसे कैसे रोका जाए?
हाँ, ओके ओके मैं देखिए आपका मतलब मैं समझ गया जो आप कहना चाहते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
आपका कहना का मतलब अगर आपने कोई कीड़ा देखा उसको हम पेस्ट कंसीडर कर, हम उसको पेस्ट है, अगर वो उसको आपने देखा कि ये काट रहा है या मान लीजिए फसल को नुकसान कर रहा है, हमने जैसे अभी आपको बताया कि उसको इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल पर करना, ई टी एल मिनिमम पॉपुलेशन जिसमें हम उसका जो नुकसान है वो कम हो, और अगर उस पॉपुलेशन से ऊपर बढ़ जाता है नुकसान, वो किसी भी कॉस्ट ऑफ प्लांट प्रोटेक्शन की कॉस्ट को जस्टिफाई करना चाहिए।
हम्म। अगर मान लीजिए नहीं रोक रहे हैं उसे, जी। हम्म, हम्म, हम्म। नुकसान कर रहा है। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म,
मान लीजिए अगर आपको खर्चे जो उसको रोक, अगर उससे पैदावार मान लीजिए पाँच रुपए की होनी है और खर्चा जो है उसमें सौ रुपये का हो रहा है प्लांट प्रोटेक्शन, तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
तो लिहाजा जब तक कि वो इकोनॉमिक दृष्टिकोण से उसकी जो आपको आर्थिक दृष्टिकोण से नुकसान अगर है तो उस तभी हम उसको पेस्ट कंसीडर करना चाहिए।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। हम्म।
Otherwise economic threshold level minimum population जो उस can justify the cost of plant protection, जो प्लांट प्रोटेक्शन की कॉस्ट को जस्टिफाई करो उस पॉपुलेशन पर हम उसको रोकना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। रोकना चाहिए।
उससे पहले जो हमारे जो बहुत सारे खेतों में लाभदायक जीव होते हैं, उन लाभदायक जीव को नेचुरल कंट्रोल के थ्रू हमें उनसे बचाना चाहिए।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। बचाना चाहिए। सर कभी-कभी ये भी होता है, जैसा बहुत सही कहा आपने कि हमारे मित्र कीट भी होते हैं और हम पेस्टिसाइड जब छिड़कते हैं तो वो वो देखता नहीं है कि मित्र कीट को मार रहा है कि विरोधी को मार रहा है, तो बस वो मार देता है, तो उससे हमारा ही नुकसान होता है।
हाँ, मित्र कीट होते हैं वो तो वो तो मार रहा है, मरेगा। हाँ, इसीलिए हम कहते हैं कि जब तक ज़रूरत ना हो, जब तक एब्सोल्यूट एसेंशियल ना हो, it should be used as a last resort.
हम्म। तब तक पेस्टिसाइड हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
जब तक आखिरी हथियार के रूप में pesticide should be used as a chemical pesticide should be used as a last resort.
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
और इवन अगर कोई केमिकल पेस्टिसाइड के अलावा आपका प्लांट ओरिजिन या बायोपेस्टिसाइड ऐसा है जिससे वो कंट्रोल कर सकता है, then we should prefer that instead of chemical pesticide.
उससे हम्म, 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 हम्म। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। जी सर, आगे भी जानेंगे इस पर आपसे विस्तार से, लेकिन दोस्तों फिलहाल हमारे कार्यक्रम में वक्त चला एक छोटे से ब्रेक का, आप कहीं जाइएगा नहीं, बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Baatein Kheti Ki।
देखिए, मैनेजमेंट एक स्टार्ट्स फ्रॉम होम, घर से शुरू होता है।
जी, बिल्कुल जी।
जब तक आपका प्रॉपर मैनेजमेंट नहीं है घर, तब तक आप कोई काम पूरा नहीं कर पाएंगे, डिजायर्ड रिजल्ट नहीं है।
हम्म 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 नहीं कर सकते। हम्म हम्म
It is a doing of work to get a desired result, यानी किसी काम को करने का तरीका जिससे आपको वांछित फल मिले, रिजल्ट मिले।
हम्म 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 हम्म। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Baatein Kheti Ki में। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं आईपीएम पर। ब्रेक पर जाने से पहले हमने जाना आईपीएम में से आई और पी यानी कि इंटीग्रेटेड पेस्ट दोनों के डेफिनेशन को। अब हम जानेंगे मैनेजमेंट क्या होता है। सर आईपीएम का जैसे कि अभी मैंने दर्शकों को बताया कि हम लोगों ने आपसे आई और पी यानी कि इंटीग्रेटेड और पेस्ट दोनों के अर्थ समझे। अब आपसे जानना चाहूँगी कि मैनेजमेंट, जो हम आईपीएम में जो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है मैनेजमेंट, उसके बारे में आपसे जानना चाहूँगी सर।
देखिए, मैनेजमेंट एक स्टार्ट्स फ्रॉम होम, घर से शुरू होता है।
जी, बिल्कुल जी।
जब तक आपका प्रॉपर मैनेजमेंट नहीं है घर, तब तक आप कोई काम पूरा नहीं कर पाएंगे, डिजायर्ड रिजल्ट नहीं है।
हम्म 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 नहीं कर सकते। हम्म हम्म
It is a doing of work to get a desired result, यानी किसी काम को करने का तरीका जिससे आपको वांछित फल मिले, रिजल्ट मिले, उसको हम मैनेजमेंट कहते हैं।
hmm हम्म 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 हम्म
जब मैंने आपको बताया कि मैनेजमेंट स्टार्ट्स फ्रॉम होम, अगर आपको घर में कोई किचन में भी काम करना है तो आपको अ, हर चीज़ का सिस्टम होना चाहिए, और जब तक कोई चीज़ सिस्टमेटिक वे में नहीं होगी कोई काम, आपको डिजायर्ड रिजल्ट नहीं मिलेगा।
हम्म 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 बिल्कुल। हम्म हम्म नहीं मिल पाएगा।
इसीलिए आपको मैनेजमेंट करना है अगर किसी चीज़ को, तो मैनेजमेंट करने के लिए आपको रिसोर्सेज की ज़रूरत होती है।
हम्म हम्म हम्म
तो वो रिसोर्सेज जो होते हैं वो पांच होते हैं: मैन, मटेरियल, मेथड, मशीन और मनी।
हम्म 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 मनी, बिल्कुल, ये पांच चीजें रिक्वायर्ड होती हैं जी।
बगैर मनी ज़रूरी है। अगर ये चीज़ें पांचों टाइम से अगर उपलब्ध नहीं हैं तो आप किसी काम को नहीं, नहीं कर सकते।
हम्म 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 मैनेज नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल।
ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है।
हम्म हम्म
दूसरी चीज़ ये है कि जनरली आपने देखा इनकी तीन चीज़ें होनी चाहिए। एक तो प्लानिंग सही होनी चाहिए।
हम्म हम्म
प्लानिंग कई बार बहुत अच्छी अच्छी प्लानिंग बन जाती है, लेकिन उसकी प्रिपरेशन नहीं हो पाती, यानी उनको प्रोक्योरमेंट नहीं हो पाता, उनको तरीके से बाज़ार से ख़रीद कर ले आना, और प्रिपरेशन भी हो जाए अगर नहीं हो पाता फिर एग्जीक्यूशन प्रॉपरली नहीं होना चाहिए, उसका एग्जीक्यूशन होना चाहिए।
हम्म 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 एग्जीक्यूशन में प्रॉ जी बिल्कुल। हम्म
तो प्रिपरेशन, प्लानिंग, प्रिपरेशन और एग्जीक्यूशन, इन तीनों चीज़ों को सही तरीके से करना चाहिए, तभी कोई चीज़ हम कर सकते हैं।
हम्म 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 बिल्कुल।
अब रही बात इसकी, जैसे आपकी, अ, मैनेजमेंट में पर हाँ, where what is what we want manage in IPM, we want to manage the population of pest.
हम्म हम्म हम्म
पेस्ट की पॉपुलेशन को मैनेजमेंट मैनेज करना चाहते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। मैनेज करना है। हम्म।
कितना मैनेजमेंट करना चाहते हैं?
हम्म।
Below economic threshold level.
Hmm hmm.
We want to support, it is a suppression of a population to a level at which the harm is insignificant.
hmm hmm. hmm. हम्म हम्म।
इस लेवल पर हम उसको मैनेज करना चाहते हैं कि इससे होने वाला नुकसान जो है वो कम से कम हो।
हम्म। हम्म। कम से कम हो।
तो हम कोई चीज, तो हम डिजायर्ड रिजल्ट क्या रहा? डिजायर्ड रिजल्ट ये है कि हम उसकी पॉपुलेशन जो पेस्ट की नासी जीव की संख्या है उसको इतना सप्रेस कर दें कि उससे होने वाला नुकसान कम से कम हो।
हम्म। हम्म हम्म। कम से कम हो।
और उसके लिए हमें पांचों रिसोर्सेज की बहुत ज़रूरी है और पांच रिसोर्सेज के साथ साथ उनकी प्रॉपर प्लानिंग और प्रिपरेशन भी बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
कई बार ये देखा जाता है कि प्लानिंग बड़ी अच्छी अच्छी हो जाती है लेकिन प्रिपरेशन नहीं हो पाता।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
अगर हम टाइमली पेस्टिसाइड नहीं ले पाए या टाइमली बायोपेस्टिसाइड का अरेंजमेंट नहीं कर पाए, टाइमली आपने अरेंजमेंट नहीं कर पाए कि हमें कहाँ से बायो कंट्रोल एजेंट्स मिलेंगे, कहाँ से हमें जो है आईपीएम इनपुट्स मिलेंगे, कहाँ से हमको जो है ये क्या कहते हैं आईपीएम के लिए फेरोमोन ट्रैप्स मिलेंगे, कहाँ से हमको एनपीबी मिलेगा, कहाँ से हमें फंजी जो ट्राइकोडर्मा जो इस तरीके के जो हमें आईपीएम इनपुट्स हैं कहाँ से मिलेंगे और उनका एड्रेस क्या है।
हम्म। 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 हम्म।
इनका प्रॉपरली आपके पास जानकारी जब तक नहीं होगी, टाइमली हम उसको प्रोक्योर नहीं कर पाएंगे तो हम टाइमली उसमें यूज़ नहीं कर सकते।
हम्म। यूज़ नहीं कर सकते।
क्योंकि टाइमली अगर हम यूज़ नहीं कर सकते तो उसका टाइमली फिर कहेंगे कि साहब ये तो आईपीएम काम नहीं कर रहा, इस चीज़ को हम नहीं मानते हैं।
रिजल्ट भी नहीं आएगा। जी। हम्म हम्म।
अगर नहीं काम कर रहा है तो इसका मतलब हमारी वहाँ कहीं पर गलती है, कहीं हमारी चूक है, या तो उसकी टाइमली प्लानिंग नहीं कर पाई है और टाइमली प्लानिंग भी कर ली है तो प्लानिंग प्लानिंग कर ली, उसका प्रिपरेशन नहीं कर पाया, उसको अपने प्रोक्योरमेंट नहीं कर पाया टाइमली, और या टाइमली हमने उसका एग्जीक्यूशन नहीं कर पाया।
कहीं ना कहीं चूक रही है हमारी। हम्म। हम्म हम्म हम्म। नहीं किया है, नहीं किया।
जनरली ये देखा गया कि जो एग्जीक्यूशन है वो भी कई बार गलत हो जाता है।
हम्म हम्म।
जैसे केमिकल पेस्टिसाइड की ही बात हम अगर कर लें, चलो जो जनरली करते हैं, तो केमिकल पेस्टिसाइड आजकल जो चूँकि हमारा इंसेक्टिसाइड एक्ट गवर्न करता है तो उसके लेवल लीफलेट में जो मेथड या जो कुछ तरीका मनाया गया है, उसमें प्रिस्क्राइब किया गया है, हमें उस प्रिस्क्राइब तरीके के हिसाब से उसको यूज करना चाहिए, उस हिसाब से यूज करना चाहिए।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। प्रिस्क्रिप्शन हम्म। हम्म हम्म।
अगर हम उसको नहीं करते तो हमारी गलती है और फिर हम जो है उसके दुष्परिणाम भी भुगतना पड़ते हैं।
वो भी हमारी गलती है, बिल्कुल। भुगतने पड़ते हैं हमें। सर, अभी जाते-जाते हमारे कार्यक्रम में बिल्कुल वक्त ख़त्म हो चुका है। अब जाते-जाते आपसे एक आखिरी प्रश्न करना चाहूँगी। अगर मैं आपसे पूछूं कि आईपीएम की फ़िलॉसफी क्या है, तो वो क्योंकि आप रिसर्च करते रहते हैं, आपने सिर्फ किताबी बातें हमें नहीं बताई हैं, आप खुद के रिसर्च भी आप हमें बताते रहते हैं। तो सर आपसे आज जानना चाहूँगी कि आपकी नज़र में आईपीएम की फ़िलॉसफी क्या है?
देखिए, आईपीएम की फ़िलॉसफी वैसे काफ़ी फैक्टर्स पर डिपेंड करती है, जिसमें बहुत सारे सोशियोलॉजिकल, इकोनॉमिकल, इकोलॉजिकल फैक्टर्स होते हैं।
डिपेंड जी। हम्म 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 बिल्कुल।
जैसे हम पहला एक तथ्य बताते हैं कि हमारे एनवायरनमेंट में सभी कीड़े जो हमारे फसल पर्यावरण में पाए जाते हैं वो हानिकारक नहीं होते हैं।
हम्म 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 लाभदायक ही होती है।
इसमें मेजॉरिटी जो है वो लाभदायक की होती है। बट हम उसको, हम जब इंसेक्टिसाइड का या केमिकल इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करते हैं तो जो नुकसानदायक कीड़ों के साथ साथ लाभदायक कीड़े भी मर जाते हैं।
हम्म भी मर जाते हैं।
तो हमें चाहिए कि हमें लाभदायक कीड़ों का उसमें संरक्षण करें।
जी जी।
दूसरा, not all pest should be control.
हम्म
सभी पेस्ट को, जैसे अभी हमने आपको बताया कि पेस्ट क्या है, पेस्ट को, सभी पेस्ट को कंट्रोल करने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म हम्म नहीं है।
जब तक वो हानिकारक लेवल पर या इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल पर ना हो जाए
हम्म ना हो तब तक वो सरवाइव करने का मौका देना चाहिए।
तब तक उनको सर्वाइव करने का मौका देना चाहिए।
हम्म हम्म
तीसरी चीज़ यह है कि हमारे जो फसल या जो हमारा पौधा है, उस पौधे में बहुत सारे जो फल, जो बहुत सारे पार्ट पाए जाते हैं, भाग पाए जाते हैं, जैसे पत्तियां हैं, फ्लावर्स हैं और बहुत सारी जो जो भाग हैं पौधों के, वो उनकी पौधे की आवश्यकता से अधिक होते हैं।
हम्म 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 हम्म
कई बार देखा गया होता, आपने देखा होगा कि आम के पौधों में आपका जो वो होता है, पेड़ होता है, उसमें फ्लावर्स जिसको बौर बोलते हैं, बहुत ज़्यादा आ जाते हैं और अगर उतना बौर जो फ्लावर्स दिखाई देता है वो फल में कन्वर्ट हो जाए तो आम का पौधा गिर जाएगा, मतलब उतना सहन नहीं कर सकते।
हम्म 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 जी। उतना नहीं कर सकते।
और इवन कई बार बहुत सारी आंधियाँ आती हैं, आंधी आने से वो बहुत सारे फ्लावर्स गिर जाते हैं।
हम्म
इवन उनके गिरने के बावजूद भी उस फल, उस पौधे में से इतना पैदावार हो जाती है जो कि एक्सपेक्टेड सफिशिएंट पैदावार होती है।
हम्म हम्म सफिशिएंट हो जाते हैं।
तो इस तरह से बहुत सारी जो चीज़ें हैं, जिन चीज़ों को अगर सच्ची पूछा जाए, अब बहुत सारी ऐसी है कि जो थ्योरेटिकल होती हैं, मगर इन थ्योरी को जब तक किसानों के उसमें खेतों में जा कर के उनको डिमॉन्स्ट्रेट करके नहीं बताया जाएगा तो किसान को समझ में नहीं आएगा।
चीज़ें हैं। जी। हम्म तब तक उन्हें नहीं समझ में आए। बिल्कुल, क्योंकि किसान रोज़ अपने खेत पे जाते हैं, एक्टिविटी करते हैं, लेकिन अभी वो अबोध हैं, उतना उनको नहीं पता है।
हम्म।
उनको एंटरप्रेन्योर्स की ज़रूरत है जो जाके उनको समझाए, डेमोन्स्ट्रेट करे। सर, आप, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपका संदेश हमारे माध्यम से किसानों तक ज़रूर पहुँचा होगा।
डिमॉन्स्ट्रेट कर जाए।
आज आप हमारे कार्यक्रम में आए और इतनी महत्वपूर्ण जानकारी आपने आईपीएम के बारे में हमारे दर्शकों को दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार, धन्यवाद आपको बुलाने के लिए।
जी जी। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आज का एपिसोड आपके लिए बेहद उपयोगी रहा होगा। मैं फिर मिलूंगी आपसे किसी नई खेती की बातों के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।